मैम, मैम अल्ला जूट ना बुलवाए, सब कुछ अपनी आँखों से देखके आ रही हूँ, सर बड़े चुकन्ने अंधास में बड़े बड़े कदमों से उसके कमडे की तरफ जा रहे थे, और जिस रोज वो आई थी ना, उस रोज सर उने देखके हैरान तो हुए, मगर इस लड़की का इलाज तुमें करती हैं, आई तो है वो तब्रेस की भीवी की हैसियत से, मगर जब जाएगी तो तब्रेस का नाम उसके नाम के साथ नहीं होगा, तलाक नामा ले के जाएगी, सुनो, उस लड़की का समान उठाओ, और सरवन्ट कौटर में रखो, वो आज से तुम्हारे साथ तुम्हारी निग्रानी में रहेगी, ताकि मेरी अमानत में कोई खयानत ना कर सके, जियर जियर जियर, यह क्या कर रही हो तुम, आप लीज जा यहां से, पुलाजमों के सामने तो कुछ लिहास कर लिया करो यार, कितना श्र्मेंदा करना चाती तुम मुझे, अपनी इज़त अपने हाथ में होती है तब्रीज, समझे, क्यों गए थे उसके पास, मैंने भी फैसला कर लिया, अब तुम उससे तलाग दोगे, और यह किस्ता हमेशा हमेशा के लिए खतम कर दोगे, तुम सुन रहे हो जो मैं कह रही हूँ? सुना। तो पर जवाब क्यों नहीं दे रहे थे? यहाँ पर मेरा फैसला तुम्हें पसंद नहीं आया? बोलो, जवाब दो, खामोश क्यों है, बोलो ना? सुना। मैं बच्ची नहीं हूँ तप्रेश मैं तुम्हारे इस अंदास को बहुत अच्छे तरीके से जानती हूँ तुम मेरे पैसों को इसको आश नहीं करवा सकते हूँ और मेरी आंखों में धूल छोंके, तुम उसे मुहबत नहीं चता सकते हूँ मैं उसे छोड़ूंगे नहीं एक-एक को देख लूंगी मैं प्लीज, प्लीज, रिलाक्स तुम बालो खुद को अच्छा ठीक है तुम अपनी तवित खराब मत करो तुम जो कहोगी वही होगा बच जाओ बच्चाओ वह सर्वेंट कॉर्टर में ही रहेगी मेरी मरसी के बगार स्टेर में कुछ नहीं हो सकता जो मैंने किया दिया वह होगा झालो